bollywood के फिल्म डायरेक्टर विधु विनोद चोपड़ा ने एक बार एक ऐसी गलती कर दी थी जिसके बाद भाजपा के वरिष्ठ नेता लाल कृष्ण आडवाणी ने विधु विनोद चोपड़ा को एक ज़ोरदार चांटा लगा दिया था। क्या गलती की थी विधु विनोद चोपड़ा ने, इस बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो जैसा कि हम सब जानते हैं कि विधु विनोद चोपड़ा इंडिया के मशहूर film producer and film director हैं, बट विधु विनोद चोपड़ा ने अपना फिल्मी करियर शुरू किया था एफटीआईआई से। Film and technical institute of India में विधु विनोद चोपड़ा पढ़ाई करते थे। Film and technical institute of India में विधु विनोद चोपड़ा ने अपना फिल्म डायरेक्शन का कोर्स किया था और 1976 में जब वो ग्रेजुएट हो रहे थे film and television institute of India से, उस वक्त उन्होंने अपनी एक एक्सपेरिमेंटल फिल्म बनाई थी जिसका नाम था मर्डर एट मंकी हिल। ये फिल्म को नेशनल अवार्ड मिला था for best film in the short experimental section category, मतलब एक बेस्ट फिल्म जो कि एक एक्सपेरिमेंटल फिल्म के तौर पर बनाई गई हो, उस श्रेणी में मर्डर एट मंकी हिल को नेशनल अवार्ड मिला था। नेशनल अवार्ड लेने के लिए विधु विनोद चोपड़ा दिल्ली आए थे। दिल्ली में राष्ट्रपति भवन में कार्यक्रम हुआ था 1976 में। एंड जब विधु विनोद चोपड़ा का नाम अनाउंस किया गया तो विधु विनोद चोपड़ा स्टेज पे गए, स्टेज पे चढ़े और उन्होंने अपना सर्टिफिकेट ग्रहण किया राष्ट्रपति से। जब विधु विनोद चोपड़ा ने अपना सर्टिफिकेट ग्रहण किया, उसके साथ उनको एक पोस्टेज स्टैम्प भी मिला था जिसमें लिखा था कि उनकी जो प्राइज मनी है इस फिल्म के लिए जीतने के लिए वो चार हज़ार रुपये है, बट वो इसको कैश कर सकते हैं सिर्फ और सिर्फ सात साल के बाद। ये चीज़ विधु विनोद चोपड़ा ने स्टेज पे खड़े होकर के ही उस पोस्टेज स्टैम्प की पर लिखी हुई बात को पढ़ा और उसके बाद वो प्रसारण एवं सूचना मंत्री लाल कृष्ण आडवाणी से बहस करने लगे कि सात साल के बाद प्राइज मनी देने का क्या फ़ायदा होगा। ये सारा कार्यक्रम दूरदर्शन पे लाइव प्रसारित हो रहा था। विधु विनोद चोपड़ा के बाद जिन लोगों को अपने अवार्ड्स लेने थे वो सब स्टेज के नीचे खड़े हुए थे और विधु विनोद चोपड़ा और लाल कृष्ण आडवाणी के बीच में पाँच मिनट हो गए, सात मिनट हो गए, आठ मिनट हो गए, बातचीत होती ही जा रही थी, होती ही जा रही थी, होती ही जा रही थी। उस वक्त विधु विनोद चोपड़ा की उम्र थी महज 21 साल, तो उनको इतना अनुमान नहीं था कि वो कहाँ पे आए हुए हैं और उनको किस हिसाब से बिहेव करना चाहिए। तो वो एक बच्चे के जैसे लाल कृष्ण आडवाणी साहब के साथ बहस में लगे हुए थे कि सात साल के बाद चार हज़ार रुपये प्राइज़ मनी देने का क्या फ़ायदा है एंड उनको प्राइज़ मनी तुरंत चाहिए। ये देख करके राष्ट्रपति साहब जो स्टेज पे खड़े हुए थे उन्होंने ज़ोर से पूछ ही दिया कि आप दोनों के बीच में से क्या अर्जेंट बात हो रही है। तो इसका जवाब में विधु विनोद चोपड़ा मुड़े और उन्होंने राष्ट्रपति साहब से पूरी अपनी व्याख्या कही। उन्होंने बात बताया उनको कि कैसे प्राइज़ मनी उनको सात साल बाद ही मिलेगी और ये पोस्टेज स्टैम्प उनके लिए अभी एकदम ही यूजलेस है। तो राष्ट्रपति साहब ने उनको कहा कि वो चले जाएं और कल लाल कृष्ण आडवाणी साहब से मिलें और उनको उस वक्त चार हज़ार रुपये कल ही के कल मिल जाएंगे। और लाल कृष्ण आडवाणी ने भी स्टेज पे विधु विनोद चोपड़ा को एश्योरेंस दिया कि वो कल आकर के उनसे उनके दफ्तर पे मिलें और उनको चार हज़ार रुपये तुरंत ही नगद मिल जाएंगे।
बट विधु विनोद चोपड़ा दोबारा राष्ट्रपति जी की तरफ पलटे और उन्होंने कहा कि आप मुझे अपना फ़ोन नंबर दे दीजिए, जस्ट इन केस अगर मुझे लाल कृष्ण आडवाणी के दफ्तर में एंट्री नहीं मिली तो मैं क्या करूंगा, मैं दिल्ली में किसी को नहीं जानता हूं। ऐसी बात विधु विनोद चोपड़ा ने राष्ट्रपति साहब से कह दी। ये सुन करके राष्ट्रपति साहब थोड़ा सा मुस्कुरा दिए, लेकिन लाल कृष्ण आडवाणी आग बबूला हो गए। लाल कृष्ण आडवाणी ने विधु विनोद चोपड़ा को जोर से डांटा और उनको कहा कि आप प्लीज़ स्टेज से उतर जाइए, जो कुछ भी है हम कल बात करेंगे और कल आपको आपके पैसे नगद मिल जाएंगे। और ये सारी चीज़ें लाइव दूरदर्शन में प्रसारित हो रही थी। 1976 का दौर था और कोई भी चीज़ एडिट नहीं हुई थी, कोई भी चीज़ कट नहीं हुई थी। विधु विनोद चोपड़ा अगले दिन लाल कृष्ण आडवाणी के दफ्तर में गए और लाल कृष्ण आडवाणी विधु विनोद चोपड़ा के पास आए और उनको कहा कि आप मुझे अपने पिता का नंबर दीजिए, मुझे आपके पिता से बात करनी है। विधु विनोद चोपड़ा का नंबर, का पिता का नंबर उन्होंने दिया लाल कृष्ण आडवाणी साहब को। लाल कृष्ण आडवाणी ने अपने दफ्तर से विधु विनोद चोपड़ा के पिताजी को फ़ोन लगाया और सारी बात बताई। विधु विनोद चोपड़ा के पिताजी ने कहा कि आप विधु विनोद चोपड़ा को एक कस के थप्पड़ लगा दीजिए। एंड ये चीज़ लाल कृष्ण आडवाणी ने सच में विधु विनोद चोपड़ा के गाल पे चांटा लगा दिया और उनके फादर बहुत खुश हुए क्योंकि उनके फादर को लगा कि विधु विनोद चोपड़ा ने बहुत बड़ी गलती कर दी। उसके बाद विधु विनोद चोपड़ा ने अपनी पूरी व्याख्या रखी लाल कृष्ण आडवाणी साहब के सामने, जहाँ पे उन्होंने उसको बताया कि कैसे उनके दोस्तों ने फाइनेंस किया था, उनका बॉम्बे से दिल्ली आने का टिकट, उनका सूट सिलवाना, उनके लिए अच्छे रुमाल रखना, उनका लगेज, उनका फूड, सारी चीज़ें उनके दोस्तों ने ही उनके लिए सिक्योर की है। और वो चाहते थे कि ये चार हज़ार रुपये से वो अपने दोस्तों का कर्ज उतार दें जो उन्होंने लिया है दिल्ली आकर के अपना पुरस्कार ग्रहण करने के लिए। ये सुन करके आडवाणी साहब बहुत खुश हुए। उन्होंने विधु विनोद चोपड़ा को गले लगाया और उनको कहा कि तुम्हारे जैसे नौजवान हमारे देश का अच्छा भविष्य हैं, जो कर्ज में नहीं डूबे रहना चाहते, जो जल्द से जल्द कर्ज उतार देना चाहते हैं। तो ये किस्सा था। विधु विनोद चोपड़ा स्टेज पे खड़े होकर के उन्होंने कुछ बचपना कर दिया था, जिसके बाद अगले दिन वो जब लाल कृष्ण आडवाणी साहब से मिले तो लाल कृष्ण आडवाणी ने तुरंत ही विधु विनोद चोपड़ा के पिता को फ़ोन लगाया और विधु विनोद चोपड़ा के पिता ने आडवाणी साहब से कहा कि आप कस के एक थप्पड़ लगाइए मेरे लड़के को। एंड उस वक्त लाल कृष्ण आडवाणी ने विधु विनोद चोपड़ा को एक थप्पड़ लगाया था।